Welcome to learnerbee Extra. I am Shivani Chauhan. इस वीडियो में हम लोग देखेंगे Class7 Science की बुक का चैप्टर 16। अब बस ये लास्ट चैप्टर है, Class7 की साइंस अब कंप्लीट हो गई और 17 18 हम पहले ही बना चुके हैं। तो चैप्टर 16 का नाम है Water:A Precious Resource। मतलब पानी जो है वो एक बहुत ही कीमती संसाधन है। जल है तो कल है, अगर जल नहीं है तो फ्यूचर तो हो ही नहीं सकता है। 22 मार्च को हम लोग सेलिब्रेट करते हैं वर्ल्ड वाटर डे, और एक स्कूल ने सेलिब्रेट किया वर्ल्ड वाटर डे और अपने स्टूडेंट्स को बोला कि वो पोस्टर बना करके लेके आए। तो ये पोस्टर्स वहाँ के बच्चों ने बनाए हैं कि एक एक ड्रॉप ऑफ वाटर को सेव करना है, इस तरीके से माय बेस्ट फ्रेंड वाटर। तो इन सबसे मैसेज क्या मिलता है? इससे हमको मैसेज मिलता है कि पानी की कमी है, है ना, पानी की कमी है तभी तो हम लोगों को पानी बचाने की ज़रूरत है, पानी को वेस्ट हमें नहीं करना चाहिए। और क्या आप लोगों ने कभी भी पानी की कमी को महसूस किया है अपने स्कूल में या अपने घर पर? Your parents और teachers must very often be advising you not to waste water. तो आपके टीचर, आपके पेरेंट्स एडवाइस करते होंगे आपको कि पानी को बर्बाद नहीं करना चाहिए। और नो वंडर हम लोग को वाटर डे सेलिब्रेट करना पड़ता है क्योंकि हमें पानी को बर्बाद होने से बचाना है। हर साल लोगों की अट्रैक्शन, लोगों को समझाना है कि पानी को बचाना, कंजर्व करना कितना ज़रूरी है। और the amount of water recommended by the United Nation for drinking, washing, cooking, maintaining, मतलब यूनाइटेड नेशन एक वर्ल्ड की बहुत इंपॉर्टेंट ऑर्गेनाइजेशन है, उसने कहा कि पानी हमें पीने के लिए, नहाने के लिए, कुकिंग करने के लिए, हाइजीन मेंटेन करने के लिए, है ना, इन सब चीज़ों के लिए चाहिए होता है। और लगभग 50 लीटर हमें पर डे पानी की ज़रूरत पड़ती है। This amount is about two and half bucket of water person per day. तो मतलब ढाई bucket, two and half bucket water हम लोगों को डेली चाहिए होता है। Is your family getting at least this much water? क्या आपकी फैमिली को इतना पानी मिल रहा है? अगर है तो आप खुद को लकी समझिए, खुद को फॉर्चुनेट समझिए, क्योंकि करोड़ों लोग ऐसे हैं जिनको इतना भी पानी नसीब नहीं हो पाता है, साफ़ पीने का पानी भी नहीं मिल पाता है लोगों को। What about your friends and other families? बाकी फैमिलीज़ और फ्रेंड्स के मतलब क्या उनको बिल्कुल सही टाइम से पानी मिल पाता है? अच्छा, अगर आप किस रीजन के हैं ये मेरे को ज़रूर बताइएगा, और आपके रीजन में, आपके इलाके में पानी की अवेलेबिलिटी क्या अच्छी है या फिर पानी की कमी रहती है, इसके बारे में भी ज़रूर बताइए। तो कुछ प्लेसेस ऐसे होते हैं जहाँ पे बहुत ही ज़्यादा शॉर्टेज होती है पानी की, वहाँ पे टंकियाँ हमेशा मतलब खाली रहती है, लंबी लंबी कतारें, लंबी लंबी लाइंस लगती हैं पानी के लिए, और लड़ाइयाँ भी होती हैं, मार्चेस होती हैं, प्रोटेस्ट होते हैं for demand of water have become a common sight. तो पानी की ज़रूरत है ना, और पानी की कमी जहाँ पर स्पेशली समर्स में, ये हम लोग न्यूज़पेपर्स में देखते हैं कि मैसेज की भाई पानी की बहुत ज़्यादा कमी है, देखिए टंकी में पानी के लिए कितने सारे लोगों ने लाइन लगा रखी है। और एक्टिविटी 16.1 की वही है कि आप लोगों को क्लिपिंग्स वगैरह कलेक्ट करनी है न्यूज़पेपर की, मैगज़ीन की, और फ्रेंड्स के साथ शेयर करिए कि पानी की कमी मतलब क्या क्या दिक्कत है पूरे वर्ल्ड में और कितने सालों तक आ, क्या क्या होने वाला है, है ना। ये कटिंग्स है न्यूज़पेपर्स की कि इंक्रीज़ योर प्रोडक्टिविटी।
बारिश कम पड़ेगी तो क्या होगा। तो ईयर 2003 जो है ना, उसको international year of fresh water to make people aware of this dwindling natural resource. Dwindling natural resource मतलब कम होता है रिसोर्स है, क्योंकि हम लोग पानी को बर्बाद ही इतना ज़्यादा करते हैं, ज़मीन में से इतना ज़्यादा पानी निकाल लिया है कि कई जगह हमारे देश की ऐसी हैं कि वहाँ पे पानी बचा ही नहीं है। तो 2003 का जो ईयर था वो international year of fresh water मनाया गया था लोगों को जागरूक करने के लिए। तो more than one third of the population in the world faced water scarcity. Water scarcity का मतलब होता है पानी की कमी। वन थर्ड मतलब थर्टी, अगर सपोज करिए पूरी दुनिया में सौ लोग हैं तो सौ में से थर्टी थ्री लोग ऐसे हैं जिनको पानी की कमी पड़ती है, बहुत ही ज़्यादा दिक्कत होती है। और बिफोर we discuss पानी की कमी क्यों है, तो हम लोगों को डिस्कस करना होगा कि कितना पानी हमारे प्लानट पर, हमारी धरती पर अवेलेबल है। How much water is available, कितना पानी अवेलेबल है। इसमें हम लोग देखते हैं कि भाई यहाँ तो पानी ही पानी है, हम तो अपने प्लानट को भी ब्लू प्लानट कहते हैं। सेवेंटी वन परसेंट जो है अर्थ का सरफेस वो पानी से घिरा हुआ है। ऑलमोस्ट सारा का सारा पानी, water on the earth is contained. और पानी कहाँ पर है? सी में, ocean, lake, ice cap as well as ground in the atmosphere. अब धरती पर सेवेंटी वन परसेंट तो पानी है, तो भाई पानी की कमी कैसे है? However most of this water, ज़्यादातर जो समुद्र का पानी है ना, ओशन में सबसे ज़्यादा पानी है, वो हमारे कंजम्पशन के लिए फिट ही नहीं है। हम लोग उसको पी ही नहीं सकते हैं, ह्यूमन कंजम्पशन के लिए सही नहीं है वो। कंजम्पशन का मतलब होता है ह्यूमन के इस्तेमाल करने के लिए, यूज़ करने के लिए जो समुद्र का पानी है वो फिट ही नहीं है। हम लोग नदियों का या ग्राउंड वाटर या फिर तालाबों का पानी ही यूज़ कर सकते हैं। The water that is fit for use is fresh water. तो पानी जो हम लोग पी सकते हैं, हम लोग जिसका इस्तेमाल कर सकते हैं, उसको हम लोग फ्रेश वाटर बोलते हैं। परफॉर्म द फॉलोइंग एक्टिविटी. तो हमें एक छोटी सी एक्टिविटी दी गई है, उसको परफॉर्म करने के लिए हम लोगों को बोला गया है। तो यहाँ पर देखिए इसमें वाटर अवेलेबल है, स्टेप्स हमें इसमें बता रखे हैं। एक्टिविटी 16.2, ज़्यादातर most of us assume water to be limitless resource. हमें लगता है कि वाटर तो कभी कम नहीं पड़ेगा। इस एक्टिविटी से देखिए हमें समझ में आता है क्या कि take a medium size bucket, मतलब मीडियम साइज़ की बकेट लीजिए और उसको पानी से भर दीजिए। It contains about twenty litres of water. जो नॉर्मल बकेट होती है, नॉर्मल बाल्टी होती है, उसमें बीस लीटर पानी आता है, तो उसको आप पानी से भर लीजिए। Assume that this water represent all the, तो इसको एज्यूम करिए कि एक बाल्टी पानी ही पूरी दुनिया में है। आप क्या करिए, take a five, take a teaspoon, मतलब एक चम्मच लीजिए जो खाना खाने वाली होती है उसको टी स्पून कहते हैं, टी स्पून लीजिए और पाँच एम एल की capacity and transfer hundred spoons of water from the bucket. तो चम्मच से आप लोगों को सौ चम्मच पानी क्या करना है, इस मग्घे में डालना है, और जिससे आप, जिस मग्घे से आप नहाते हैं। और ये है total fresh water on the earth. मतलब अगर बाल्टी, पूरी बाल्टी भर के पानी है ना, अगर बीस लीटर पानी है पूरी दुनिया में, तो उसमें से आप समझ लीजिए कि पाँच एम एल अगर 20 मिलीलीटर पानी है तो आप समझ लीजिए कि कितना ज़्यादा, 20 लीटर में से 5 मिलीलीटर भाई बहुत कम होता है, ठीक है, इतना पानी फ्रेश वाटर है। From the bathing mug transfer the tiny spoon of water to the glass tumbler. और कांच के ग्लास में आप इसमें से पानी करिए, ये मेजर करता है कि हमारे ग्राउंड में कितना पानी है। और अगर एक चम्मच में आप लेंगे तो ये रिप्रेजेंट करता है कि नदियों में और तालाबों में कितना पानी है। तो देख रहे हैं नदियों तालाबों में सिर्फ एक बूंद पानी के बराबर ही है अगर आप वर्ल्ड के पूरे पानी की बात करें तो। आप लोग के इस्तेमाल के लिए कितना ज़्यादा कम पानी है, आप लोग को ये समझ में आ रहा है ना। The water जो कि बकेट में बचा हुआ है वो नमकीन पानी है और वो हम पानी इस्तेमाल नहीं कर सकते। बाकी जो इस मग में और इस टम्बलर में, टम्बलर मतलब इस ग्लास में, इस चम्मच में जो पानी है यही पानी आप लोग इस्तेमाल कर सकते हैं। बाकी पानी ह्यूमन के कंजम्पशन के लिए फिट नहीं है, ठीक है। अब आगे आता है the water left in the bath mug represent the, हाँ ये तो मैंने आपको बता दिया है। जो बाथ मग मतलब मग्घे में बचा हुआ है इसमें और इसमें डालने के बाद वो है ग्लेशियर, मतलब जमी हुई नदियाँ, जो जमे हुए आप कहते हैं ना कि पहाड़ जैसे, बर्फ़ के पहाड़, ग्लेशियर्स जो हैं जैसे कि एंटार्क्टिक और आर्कटिक में हैं, वो हम लोग तो बिल्कुल वो जमे हुए हैं, उसको तो हम लोग यूज़ कर ही नहीं सकते हैं। तो देख रहे हैं कि कितना कम पानी हमारे इस्तेमाल के लिए अवेलेबल है। Boojho wondered about the alarming small quantity of water available for the use. तो हमारे लिए तो बहुत ही कम पानी अवेलेबल है। Paheli quickly calculated and found that this amounted 0.006% of all water on the earth. अगर 100% पानी है ना अर्थ पर तो उसमें से 0.006 देख रहे हैं आप कितना पानी आप लोग इस्तेमाल कर सकते हैं। 0.006 ऑफ ऑल वाटर ही आप लोग इस्तेमाल के लिए पूरे ह्यूमन काइंड के पास अवेलेबल है। तो इसलिए हमें इसे वेस्ट नहीं करना चाहिए। आ रहा है ना समझ? तो वही कि कितना कम पानी हमारे लिए अवेलेबल है। फॉर्म्स ऑफ वाटर, अब वाटर कई सारे फॉर्म्स में हमारे पास अवेलेबल होता है। Are you afraid that continuous use will some day exhaust all the water available for us? क्या आप लोग को अब डर लग गया कि ज़्यादा ज़्यादा यूज़ करेंगे तो सारा पानी ख़त्म हो जाएगा? तो देखिए अर्थ पर जो पानी बना है ना वो मिलियन ऑफ ईयर्स की साइकिल से बना है, मतलब मिलियन ऑफ ईयर्स से बारिश गिरी, भाप बन के फिर पानी उड़ा, फिर बारिश गिरी, तो इस पूरे के पूरे प्रोसेस को वाटर साइकिल कहते हैं। तो वाटर साइकिल तो आप लोग बचपन से कई बार पढ़ते हुए आ रहे होंगे, है ना। तो वाटर साइकिल वो प्रोसेस होता है जिससे पानी दोबारा से जाता है। जैसे कि यहाँ पर देखिए पहला ये ग्राउंड वाटर में था, है ना, फिर उसके बाद यहाँ पे नदियों में था, नदियों से ये पानी भाप बन के उड़ गया, भाप बन के उड़ा और ये बादल बन गया। अब बादल भारी हुए तो फिर ये बारिश की फॉर्म में, है ना, नीचे गिर गया। बस यही हमें इसमें बताया गया है। तो देखिए कैसे कैसे है, यहाँ पे पानी था, भाप बन के उड़ा, बादल बना, बादल बनने के बाद देखिए फर्स्ट से पानी आता, सेकंड से भाप बना, थर्ड से नीचे गिरा, थर्ड में मतलब बादल बना, फिर फोर्थ में नीचे गिरा, फिर पेड़ों पर पेड़ बन गए, मतलब पेड़ों को पानी मिला और पेड़ों से फिर दोबारा से ट्रांसपीरेशन ऊपर की तरफ जाता है। तो यहाँ पर हम लोगों को यही बताया गया है कि you know that when the water circulates through the water cycle it can be found in all the three forms. तो जब वाटर साइकिल में पानी सर्कुलेट हो रहा होता है तो वो तीन फॉर्म में आप लोगों को देखने के लिए मिल जाता है। वो तीन फॉर्म कौन कौन सी होती हैं? एक सॉलिड, लिक्विड और गैस। तो सॉलिड, लिक्विड और गैस, इन तीन फॉर्म्स में आप लोगों को पानी देखने को मिल जाता है वाटर साइकिल में। ये याद रखिए कि वाटर साइकिल में किस किस फॉर्म में पानी मिलता है, सॉलिड, लिक्विड एंड गैस में, at a given time somewhere on the earth. तो कहीं ना कहीं पर वाटर साइकिल पे वो, मतलब वाटर साइकिल में सॉलिड, लिक्विड, गैस किसी भी फॉर्म में आपको पानी मिल सकता है। सॉलिड फॉर्म जो होती है वो जैसे कि आइस, स्नोफॉल होते हैं जो आइस कैप्स में, जैसे कि पोलर रीजन्स में, आर्कटिक एंटार्क्टिक वाले में जो जहाँ पर बर्फ़ से जमी हुई है ना, ग्लेशियर्स वगैरह है, वो आपको सॉलिड फॉर्म में पानी मिल जाएगा। लिक्विड फॉर्म में आप लोगों को ओशंस में, लेक्स में, रिवर्स में, है ना, और अंडरग्राउंड मिलता है। गैशियस फॉर्म में जब वो भाप बन के उड़ रहा होता है, the gaseous form is the water vapour present in the air around us. तो गैशियस फॉर्म में क्या होता है, जो भाप बन के पानी उड़ रहा होता है वो होती है gaseous form. The continuous cycling of water among its three forms keeps the total amount of water on the earth constant. तो देखिए क्या होता है, ये जो सॉलिड, लिक्विड और गैशियस फॉर्म में हमने देख लिया। सॉलिड मतलब जो बर्फ़ की फॉर्म में होता है, लिक्विड जो कि लेक्स में, ओशंस में होता है, और वेपर जो होता है या फिर गैशियस फॉर्म होती है जो भाप होती है, है ना, अ, हमारे एटमॉस्फेयर में जो नमी होती है वो गैशियस फॉर्म होता है। तो ये तीनों मिलकर के ही वाटर साइकिल बनाते हैं। और continuous cycling of water among its three forms keeps the total amount of water on the earth constant even when the whole world is using it. तो ये जो वाटर साइकिल है ना, आप समझ रहे हैं कि पूरा का पूरा जो पानी है वो बिल्कुल ब-, मतलब ना घटता है ना बढ़ता है, बस हमारे भले ही पूरी दुनिया इसको इस्तेमाल कर रही हो, बट फिर दिक्कत क्या है, फिर पानी हमें क्यों लगता है कि पानी की कमी पड़ रही है जब अभी हम कह रहे हैं कि पानी घटता बढ़ता नहीं है। तो ये हम जो है आगे नेक्स्ट वाले वीडियो में देखेंगे, ठीक है, कि किस तरीके से पानी घटता बढ़ता है, पानी की कमी क्यों पड़ती है, कैसे होता है, ये हम लोग आगे के वीडियो में देखने वाले हैं। तो कैसा लगा वीडियो ज़रूर बताइएगा, अच्छा लगा तो लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए, अपने फ्रेंड्स के साथ भी इसको ज़रूर शेयर करिएगा। Thank you.